हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टो मैं चैनल, देखे फ्रेंट्स, आज हम खुबसूरत सा बेभी स्वेटर बनाने जा रहे हैं, यह मैं तीन से चार साल की बच्ची के लिए बनाने जा रही हूँ, तो यह मैंने 90 चैन लेना है, हमें जो चैन लेना है, मल्टिपल उफ सिक्स प्लस सि लेना है जिक्स चैन दोनों साइट कच पट्टी और बटन पट्टी के लिए आगे हम एक्स्ट्रा रखेंगे और जो डिजाइन है हमारी सिक्स के मल्टिपल में बनती है ठीक है तो देखें बाजू के लिए हमने तीन-तीन डिजाइन रखी है तो अठारा चैन दोनों साइट अगे के दोनों पॉश्चन में दो-दो डिजाइन रखी है तो 24 यह हो गया और पीछे 24 टोटल लेके हमारे पास प्लस सिक्स तीन आगे दोनों तरफ तीन-तीन एक्स्ट्रा है त्याने कि 90 चैन होगी अब आपको बड़ी साइज का कैसे बनाना है तो वह मैं आपको थोड़ यह वाली जो चैन है फॉर्थ वाली में हम एक डबल क्रोश्या बनाएंगे तो यह जो है हमारा तीन जो है यह हमारा कजपट्टी बटन पट्टी के लिए ठीक है अब इसके बाद हमने मैंने आपको उताय था कि फ्रंट साइट के लिए हमने दो-दो डिजाइन रखी है तो दो यानि की बारा चैन तो हम यह बारा डबल क्रोश्या पहले बना लेंगे एक चैन में एक एक दो तीन चार पांच पांच के बाद चै चै के बाद साथ आठ नौव दस ग्यारण और यह बारा हो गया बारा और इसका दियाँ पर देखिए बारा ट्वैल यह हो गया हमने तीन यह पंद्रह डबल क्रोश्य बना लेंगे फिर नेक्स्ट से यहां से अब हम अठारह डबल क्रोश्य बना लेंगे एटीन डबल क्रोश्य यहां से वान टू आप के नेक्स्ट में हम एक डबल क्रोश्य बना लेंगे और टोटल 24 24 दबल क्रोश्य हम बैक साइट के लिए बना लेंगे तो बना लेते हैं 24 डबल क्रोश्य यह दिखिए यह अब फिर यहां पर आपको दो चैन बनानी है फिर उसके आद नेक्स्ट से हम यहाँ पे आब 18 double crochet बनाएंगे यह back side है फिर दूसरी side की बाजू के लिए आप 18 double crochet बना लेंगे तो बना के complete कर लेते हैं हाँ ऑंफ कि दीखीं यह हमने समस्तिक्स बना लेए फिर यहाँ पे हमें दो चैन बनाना है और दो के बाद फिर से अब यह पे में 15 को रोज़सी बना लेने हम आ, बारे डिजाइन के और तीन हमारे ऐक्स्ट्र में 15 क्रोश्य बना लेते हो आ कि यहां पे मैंने 15 डबल क्रोशिय बना लिए ठीक है यहां पे मेरे पास एक चैन एक्स्ट्रा है तो यह तो आप इसे यहीं छोड़ दीजिए ने क्योंकि हम जब कंगुरा बनाएंगे गले पे गले पेम कंगुरे बनाएंगे लास्ट में पूरा कम्प्लिट गरना है तो यह अब यहां से देखिए ृपीट परणे एक दो दो चैन 1-2 छोड़एंगे तीसरे में हम एक डॉअ बनाएंगे फिर दो चैन फिर देखें तीसरे में ही एक और डबल क्रोश्य ठीक है फिर एक दो और देखिए आप एक दो छोड़ेंगे तीसरे में सिंगल क्रोश्य यह देखिए यहाँ पर एक दो यह एक डिजाइन के लिए हमारा सेट बना देखिए एक दो तीन चार पांच चैन हो गया दो chain फिर एक दो छुड़ेंगे तीसरे में हम एक double crochet बनाएँगे दो chain फिर एक or double crochet फिर दो chain अब देखें आप एक दो छोड़ेंगे तीसरे में हमें single crochet तो यह दो design जो है हमारी front side के लिए बन जाएगी इसमें गसे अब यहाँ पर देखें एक दो दो double crochet इसमें आपको एक डबल क्रोश्या बनाना है फिर एक दो दो चैन और फिर इसी में एक और डबल क्रोश्या यानि कि एक पूरी डिजाइन यह जो पेस हमने ली है इसमें हमारी जाएगी ठीक है फिर यहां पर एक दो दो चैन अब देखें यहां पर पहला डबल क्रोश्या है इसी में इसे हम सिंगल कुरूशे से जोड़ेंगे, यहां पर हमारी डिजाइन खतम हुई और इस स्पेस में हमने पुरी डिजाइन बनाई और पहला लोग डबल कुरूशे उसमें इसे जोड़ दिया, फिर यहां पर एक दो चैन अब देखें एक दो छोड़ेंगे तीसरे मे सिंगल कुरूशे तो ऐसे ही आपको पूरी रोबनानी जब भी यह स्पेस आएगा तब ऐसे बना लेना है तो बना लेते हैं लास्ट में हमें तीन डबल कुरूशे बनाना है तो लास्ट डाली डिजाइन के पहले रुख जाएंगे, यह दोनों हमारे फ्रेंट साइड है, यह दोनों आर्म होल और यह पीछे का बैक ठीक है लेकिन हमने जिसे में आपका था कि आ लास्ट के पहले रुख जाएंगे तो देखिए लास्ट डिजाइन के पहले हम रुखे हुए हैं यह डिजाइन को हमने आप सिंगल से नहीं जोड़ा है दो छोड़ेंगे तीसरे में एक डबल क्रोश्या बनाएंगे फिर नेक्स्ट में एक डबल क्रोश्या और फिर लास्ट में इस तरह बना लेंगे अब यहां आपको टर्न हो जाना है ध्यान से दिखेगा फ्रेंज क्योंकि यही यहां से आपको जो लाइने वही रिपीट करना है देखिए एक यह रो है फिर सेकंड चार लाइने बताऊंगे मैं चार लाइन का रिपीट करना एक दो तीन तीन चैन फिर एक हम डबल क्रोश्या बनाएंगे और एक और ठीक है यह हमने बनाए अब इसके आद यहां पे हम एक चैन कॉर्णर में सिर्फ एक चैन लेना है फिर इसमें हम क्लस्टर बन इसको बंद किया फिर 1-2 चैन फिर क्लस्टर 1-2 और इसको बंद किया फिर नहीं पर बेखें पुरा चोड़े के के इसके अंदर इसमें बने डिजाइन बनाए फिर डारिक्ट इसमें हम इसको बनाएंगे देखिए एक आपको याद होगा अब मैंने एक वीडियों एप्लोड इससा अबन किया फिर दो चेन फिर यहां पर देखिए यहां पर इसको आपने एक बनाया दो बनाया बंद किया एक दो दो चेन फिर वापिसे क्लस्टर देखे एक 2 2 quello crochet को बंद किया फिर 2 chain फिर एक और cluster देखिए 1 2 फिर इसे हमने बंद किया दो chain ताब इसी तरह से बनाती जाना है आपको यह पूरी row complete करेंगे यह देखिए यह हमने row complete कर ली है फिर यहाँ पर हम एक ही chain बनाएंगे लास्ट में एक बनाएंगे और यहाँ पर हमने शुरू में एक चैन ली थी ठीक है अब इसके बाद यह जो तीन डबल क्रोशे हैं इसके पर हम तीन डबल क्रोशे बना लेंगे एक दो यह डबल क्रोशे और तीसरा यह यहाँ पर ठीक है यह दो लाइन दो लाइन आपको अच एक दो तीन तीन चैन दो डबल क्रोश्य देखिए एक और ये दो ठीक है फिर इसके बाद अब देखिए यहां पर हम एक चैन बनाएंगे और देखिए इसमें यहां पर इसमें इसमें हम एक डबल क्रोश्य बनाएंगे ठीक है फिर एक चैन फिर नेक्स्ट में डबल क्रोश् ठीक है फिर एक चैन फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशे फिर एक चैन एक डबल क्रोशे अब देखिए जब हम बीच में आएंगे यहां तक बनाए इस वाले पर आएंगे यहां पर क्या करेंगे देखिए एक चैन यहां पर एक डबल क्रोशे ठीक है फिर एक चैन फिर इसी में एक डबल क्रोशिय यह देखिए, corner पर आपको ऐसे करना है, फिर यहाँ पर दो चैन बनाएंगे, फिर इसमें एक डबल क्रोशिय बनाएंगे, फिर एक चैन, फिर एक और डबल क्रोशिय, तो ध्यान देखिए, दीजिए, corner पर आपको कैसे बनाना है, जो corner वाला है, इसमें आ एक दबल कुरोश्य यहां बीच में दो चैन लेनी है ठीक है तो बना लेते हैं ये देखिए यह हमने रो कम्प्लीट कर लिए लास्ट में एक चैन बना लिए तो देखिए यह स्पेस छोड़ देंगे डायरेक्ट तीन डबल कुरोश्य पर तीन डबल कुरोश्य बनाएंगे करें दो है और हुए है कि अभी तीसरी लैन हो गई दिर लिए अपने जाज चौत्री लेन देsam असुझ क दिखिशक पर एक तूर्स टीन दिंट फिर एक है यहां से आपको एक डोणuks यह बनाना है किया स्पय से में हम एक double crochet बनाएंगे ठीक है देखें इसमें बनाए हमने फिर इस पर बनाएंगे फिर एक हम इस पर बनाएंगे फिर देखिए double crochet के उपर double crochet देखें इस तरह से बनाते जाएंगे ऐसा आपको लाज तक बनाते जाना है लेकिन जो बीच वाली लाइन है जो increasing point है वहाँ थोड़ा सा change है वह आप समझ लीजे थोड़ा कुछ नहीं करना है बस double crochet पर double crochet फिर जो space है इसमें भी एक double crochet अब देखें यह हमारी row complete हो गई है यहां तक अब यहां ध्यान देखें इसमे बात इसमें double crochet जाना है यहां पर यहां पर एक double crochet फ्र एक समें double crochet और फिर एक इसमें व स्मय यह इन क्रिजिंग cm in संटर है यहां तक आपने बना है कि यह मारा इंक्रेजिंग पॉइंट है इसमें आपको 2 डबल क्रोशिया बनाना है फिर यहां पर एक दो चैन तो अभी हम इसको छोड़ देते हैं यहां पर हमने बारा डबल क्रोशिय ले थे यहां पास 18 डबल क्रोशिय होनी चाहिए एक, दो, तीन को छोड़के देखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारह, तेरह, चौदर, पंदरह, सोलह, सत्रह, अठारह क्योंकि एक डिजाइन बढ़ेगे है हमारी, दो डिजाइन में बारह चीह है, फिर उसका दा अठारह ठीक है, अब देखें, यहाँ पर हम, फिर दो डबल क्रोश्या सेम बनाएंगे, दो चैन बनाने बाद, फिर दो सेम में बनाएंगे, और फिर यहाँ से आपका डबल क्रोश्या बनता जाएगा, ठीक है, तो यह डबल क्रोश्या यह हमारा, तो ऐसे बनाना है, जब कॉर्णर तो देखिए कौर्णर में बीच वाला देखिए सीधी जाएगा यहां तक तो सेम बनेगा जो बीच है इसमें दो डबल करोश्य दो चैन दो डबल करोश्य तो ऐसे हम बना लेते हैं लास्ट तक यह देखिए यह हमने 4th row complete कर दिया हम 4th row के last में यहाप में एक double crochet बनाया है फिर इसमें हम यहापर 3 double crochet बनाएंगी एक दो और यह ठीक है अब आपको यही 4 लाइने repeat करनी यह 1, 2, 3 और 4 ठीक है लेकिन आपको क्या धेन देना मैं आपको दिखा दो देखिए इसका शेप आप देख लीजिए इस तरह से यह पीछे का portion है यह दोनों बाजू है और यह दोनों front side है ठीक है अब यहापर आपको देखिए दो दो design थी यहापर दो design दो design फिर तीन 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 और यहाँ चार को सेम बनाने कोई दिक्कत नहीं होगी इसी तरह से रिपीट करना है बस बढ़ाते जाना एक design देखिए यहाँ पर देखिए एक दो तीन हो गया तीन के बाद फिर देखिए यहाँ पर डबल क्रुश्या एक तीन डबल क्रुश्या हो गया फिर इसके आदे हाँ पर आपको दो chain बनानी है अब देखिए आप एक दो छोड़ेंगे तीसरे में एक डबल क्रुश्या एक दो फिर एक और डबल क्रुश्या फिर एक दो फिर देखिए एक दो छोड़ेंगे तीसरे में सिंगल क्रुश्या फिर एक दो छोड़ेंगे तीसरे में डबल क्रुश्या फिर दो चैन फिर एक और डबल क्रुश्या फिर दो चैन फिर देखिए एक दो छोड़ेंगे त एक दो चैन एक दो छोड़के तीसरे में डबल क्रोश्या फिर दो चैन फिर एक और डबल क्रोश्या फिर एक दो छोड़के तीसरे में डबल क्रोश्या फिर तीन डिजैन हो गए दो से यह तीन हो गए और फिर यह चौती वाली आपको पता ही है देखिए आप एक दो फिर इ इसे में एक और double crochet है और फिर दो चैन और देखे हैं पहले else double crochet में 1 double crochet में तो जैसे अब हमने पहली line से बनाये था वैसे हिम चार Lina Chanel बना लेगे तीन design now spaghetti है नहीं जैना you chant dance 2 design और बनाइङए ठीक है उसके आद मैं आपको बता तक है तो बना लेते हैं देखिए फ्रेंट्स यह मैंने तीन लाइन बना के कम्प्लीट कर लिए देखिए एक डिजाइन दो डिजाइन तीन डिजाइन यह मैंने तीन डिजाइन कम्प्लीट कर लिए अब हम इसमें आर्मोल और बाजू अलग करेंगी देखिए यहां तक इस तरह से इसको हम अलग कर लेंगे ठीक है तो अब यहां से सिर्फ यह नहीं बुनेंगे सिर्फ नीचे का हिस्सा बुनेंगे तो कैसे बनाना है देखिए चार लाइन जैसे में आपको आई थी वैसी बनानी थी देखिए यहाँ पर फिर से first row हम start करेंगे तो यहाँ तक बनाते भी आएंगे जो हमारा increasing point है यहाँ तक देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, एक, दो, फिर इसका दो चैन बनाएंगे और फिर देखिए एक, दो छोड़ खिर तीसरे में एक डबल करोश्या, दो चैन, फिर एक ओर डबल करोश्या, ठीक है फिर दो चैन और फिर एक दो छोड़के तीसरे में एक डबल क्रोशिया फिर एक दो एक दो छोड़के तीसरे में एक डबल क्रोशिया एक दो छोड़के एक और डबल क्रोशिया फिर एक दो छोड़के एक दो यह तो यहां तक हम इसी तरह से बना लेंगे पहले यह देखिए, यहां तक हमने line complete कर दी, यह जो मारा increasing point है, इसमें हम यहां पर देखें, एक, दो, दो double crochet और एक chain बनाएंगे, ठीक है, और इसके पहले हम क्या करते थे, कि यहीं पर, दो chain, एक double crochet, दो chain बनाने के बात, फिर वापिस से इसी में, एक double crochet, यहां पर हम यहां पर बनाएंगे, ठीक है, यह देखिए, यहां पर एक double crochet बनाएंगे, फिर, एक, दो, दो chain और देखिए, इसके बगल वाले में, यहां पर इसे एड़ करेंगे फिर एक दो चैन एक दो छोड़के तीसरे में एक डबल कुरोश्या एक दो फिर एक और डबल कुरोश्या फिर एक दो फिर देखिए एक दो यह तीसरे में एक डबल कुरोश्या तो ऐसे हम यहां लास तक बना के कंप्लीट करेंगे इसे यहां तो बना लेते हैं यह देखिए यह हमने रो कंपलीट कर लिया है ठीक है फिर देखिए कॉरणर में कैसे बनाना है एक दो चैन बनाएंगे एक डबल क्रोशे और फिर दो चैन ठीक है अब यह पूरा फिर यह आर्रमॉल जो बाजू के लिए हमने बनाय था उसको पूरा और देखिए यहां पर इसमें इसमें हम एक डबल क्रोश्या बनाएंगे फिर दो चैन और फिर इसमें देखिए इधर वाले में एक सिंगल क्रोश्या फिर एक दो एक दो छोड़ेंगे तीसरे में एक डबल क्रोश्या एक दो अब एक डबल क्रोश्या फिर एक दो एक दो छो आपको कहीं इंक्रीजिंग पॉइंट नहीं बनेगा सिंपल डिजाइन बनानी जैसे अभी तक हम यहाँ यह बनाते थे यह आपको नहीं बनाना बनाना है इतनी डिजाइन हां और बनांगे तो तीन बनाके फिर मैं आपको दिखाती हूं लेकिन थे पहले मैं आपको यहां यहाँ पर कैसे बनाना यह समझा देती हूं वर नहीं हो सकता आपको दिक्कत आ ताहिए पिए एक दो थीन तीन चेन और फिर इस में एक डबल क्रोशे है फिर इसमें देखके हम क्लस्टर बनाते ते एक दो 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 पहले जैसे हम बनाते रहे हैं अभी तक उसी तरह से इसको बनाएंगे, यह देखे, यह हमने यहां तक complete कर लिया है, अब इसके बाद यहां पर दो चैन बनाने बाद इस space में देखे, एक, दो, यह cluster बना है, फिर एक, दो, पर वापैस से इसमें हम cluster बनाएंगे, और यह ने बना दिकिया, फिर दोचैन और इसी तरह से अब हम इसको बनाते हुए जाएंगे, देखिए, यहाँ पर next, एक, दू, स्वारी, दू के बाद, फिर से बंद किया, एक, दू, फिर दू का cluster, फिर एक, दू, ठीक है, तो इसी तरह से हम इसको बना लेंगे, और अब आपको कहीं भी जो है, देखिए, कहीं इसका increasing point नहीं बनाना है, इसके उपर increasing point मतलब बढ़ाना नहीं है, simple design जैसे ये design इतनी बनती है, उतनी ही पूरी design बना लेंगे, तो फिर आपको दिखाती हूँ, फिर next part में हम आप से मिलेंगे, इस part में सिर्फ इतना ही, उमीद है आपको ये चोली बनाना पसंद आया होग और अगर आपको अच्छी लगी तो इसके next part का wait कीजिए, पसंद आया तो share भी कीजिएगा, thanks for watching, bye bye